हलो फ्रेंड्स स्वागत आप सभी का स्टेडी विद्ग्यान में देखे इस वीडियो में हम लोग हैंदी मांक टेस्ट के पार टू पर बात करेंगे इस वीडियो में भी मैंने तीस प्रसणों को रखा है जो कि प्रहिशा के दिश्ची से बहुत ही इंपोर्टेंट है और सही उत्तर आने पर आपको एक नंबर मिलेगा गलत उत्तर आने पर आपको जीरो नंबर मिलेगा तो मॉक टेस्ट शुरू करने से पहले आप अगर एक पेनल पेपर ले लेंगे तो सबसे बढ़िया होगा मैं एक एक करके पसन बोलूंगा उसके बिकल्प आपको दूंगा अग प्रीज मेरा रिक्वेस्ट है मैं आपसे निवेदन करता हूं कि चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए इसे आप ही का फाइदा है क्योंकि आप तब सारे मॉप टेस्ट सारे डिसकेशन में सामिल हो पाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं पहला प्रस लाता हूं आपके लिए प् बिकल को चूझ कीजिए अब तक आप अपने विकल को चूझ कर चुके होंगे मैं सही उत्तर बता रहा हूं प्रियतम सतका इस्त्री लिंग रूप होता है प्रियतमा आप संसी स्करेक्ट ठीक है अगर आप सही है तो खुद को एक नंबर दीजिए गलत है तो जीरो नंबर अगर जीरो में तो नंबर आ रहा है आपका तो कोई बात ने फ्रेंट्स क्योंकि आपको एक नया एक नया तथ्थ्य आपको पता चल गया और अगर आपको आपका सही है तो खुश हो जाईए आगे बढ़ते हैं दूसरा परसंद देखते हैं अपक्छा सब्द के समानार्थी सब्द का चैन नीचे देगे बिकल्पों में से कीजिए आप्सन ए आदर आप्सन वी वनिस्पत आप्सन सी निरादर या आप्सन डी लापरवाही आप अपना बिकल्प चूज कीजिए उमीद है आपने अपना बिकल्प चूज कर लिया है और मैं से उत्तर वता रहा हूँ अप एक्छा सब्द के समानार्थी सब्द का है वनिस्पत यानि कि आप्सन बी से ही है अपना उत्तरा मुलांकित कीजिए एक और जीरो से आगे बढ़ते हैं तीसरा प्रसंद आता है आपके लिए अस्तन्य ठीक है इह अस्तन्य सब्द है अस्तन्य सब्द के लिए नीचे दिएगा ये रिकल्प मेंसे पर्यायवाच्ची सब्द चुनिए option A है, खीर, option B है, पे, option C है, कधी, और option D है, दूद, तो अस्तन का परयावाची क्या होगा? मुझे उम्मीद है, अब तक आपने अपना विकल्प छूज कर लिया होगा, सही विकल्प है, दूद, अस्तन का परयावाची दूद होता है, अगर आपने सही विकल्प चुनाता तो खुद को एक नमबर दीजिए, अगर आपका विकल्प गलत था तो खुद को 0 नमबर रही है इसलिए निरास बिल्कुल न होई है होसला बनाए रखिए आगे का टेश्ट दीजिए ग्रहीत सब्द के लिए नीचे दिये गए विकल्पों में से सही विलों सब्द चुनिए ठीक है आप्शन ए विनीत आप्शन बी करकस आप्शन सी अर्पित या आप्शन डी करून ठीक है मुझे उम्मीद है अध्यक आपने विकल्पों का चैन्द कर लिया है और सही उत्तर है ग्रहीत सब्द का विलों क्या होगा अर्पित ग्रहीत सब्द ग्रहन जे बना है यानि की लेना और अर्पित का अर्थ होता है अर्पन कर देना तो दोनों ही सब्द एक दूसरे के विलों में है चार सब्द आ रहे हैं उसमें से आपको तद्भो सब्द का चैन करना है पहला सब्द है बाह ऑप्शन बी दुग्ध ऑप्शन सी होलिका और ऑप्शन डी मत्ष तद्भो सब्द का चैन कीजिए अगला प्रस देखते है प्रस्द छे आ रहा है आयोत सर्ग सब्द में प्रयुक्त संद्ध के प्रकार का चैन नीचे दिये गए बिकल्पों में से कीजिए आयोत सर्ग ये सब्द है ठीक है इसका जो है आपको बताना है कि कौन सा इसमें संद्ध ये कौन सी संद्ध है यन संद्ध गुण संद्ध बिसर्ग संद्ध या आयाद संद्ध ठीक है मैं सही उत्तर देता हूँ आपको आयोत सर्ग देखें दो सब्दों से बना है आय धन उत्सर्ग से बना है आय में आप देख रहे है य .. में आ आता है ठीक है आय शब्द आता है। और दूसरे संद्ध का तो या झो ये और छोटा मिल के यहाँ पर क्या बन रहा है य यो डरहा है यू वक्लिटफ तो यए गुन संद्ध है Option B is correct यकून संदका नियम क्या होता है कि अगर एंतलब पहले सद्ध का जिसे आयोसद में या आ ऑँ और दूसरे सद्ध का दूसरे सद्ध में छोटा इओ या बड़ा यहो तो मिलकर ए बनता है उन चारण में दूनों को मिलकर और ए और उ मिलकर वणाते हैं तो इसमें दीए और हुए है और यहाँ पर वर बन रहा है इसी यह गुण संदि है संदि कि से कहते हैं दो वरणों के आज क्रेस्व पास आने पर उन्हें जो विकार सहीत मेल रहता है उसे संदिक एज़ते हैं सू पुरुस में कौन सा समास है अगर आपने समास नहीं पढ़ा है तो मेरे प्रेलिस्ट में जाएए उसमें आप समास को एक बार देख लीजिए वीडियो को निश्ची दुरूप से आपको बहुत फायदा होगा और आपको कुछ और पढ़ने का उसकता समास के बारे में नहीं पड़ेगी तो देखिए सुपरुस में कौन सा समास है उम्मीद है अब तक आपने बिकल्प चूज कर लिया होगा और सही बिकल्प क्या है सही बिकल्प है करंधारय समास ठीक है option C is correct करंधारय समास के बारे मैं बता देता हूं मैं आपको इसमें दोनों बदों में विशेश और विशेशन का संबंद होता है यानि की उपमान का यानि की उपमा दे जाती है को संदर है जो पूरूश data कुरूश अगर में ruin आपको सद्गूण सद है जो गूण अच्छा है जो गूण इस तरीके से तिसलिए सूरु पूरूस कि आपके लिए लोगोगत के सही अर्थ का चैन के कीजिए एक लोगोगती दी गई है उसका क्या अर्थ बनता है आप इसके विकलप में से सही उत्तर केजिए अंत भले का भला ये लोगोगती है अंत भले का भला ओपसन ये इसका मतलत की भला व्यक्त सरलमोत मरता है option B अच्छे काम का परडाम अच्छा होता है option C भले व्यक्त के साथ कि सब काम सार्थक होते हैं या option D जिस काय का अंत अच्छा हो वही अच्छा है ठीक है चलिए सही उत्तर में बताता हूँ आपको टाइम हो गया option B सही है अंत भले का भला यानि की अच्छे काम का परड़ाम अच्छा ही होता है option B इस करेक्ट आगे देखते हैं वह घर पहुँचा तो मारा देख रही थी एक वाक्य है इसका प्रकार चुनना को यह कौन सा प्रकार है कर्थवाच्छ है कर्मवाच्छ है भाववाच्छ है या उप्रक्ट में से कुछ भी नहीं है ठीक है देखिए ओके correct answer is कर्थवाच्छ कर्थवाच्छ के बारे मैं आपको बता देता हूँ का अर्ध क्या होता है वाच्छ का अर्थ होता है बोलने का विसे और कर्तवाच के परिभासा क्या होती है कि क्रिया के जिस रूप से वाकिके उद्देश से यानि कि क्रिया के कर्ता का बोध हो वह कर्तवाच का लाता है इसमें लिंग और बचन कर्ता के नुसार होते हैं ठीक है यह इसकी परिभासा करतवाच की चलिए आगला देखते हैं प्रस्ट मिरमने लिखित वाक्य के जिस भाग में तुरूटी हो एक वाक्य दिया गया है उसका जिस भाग में तुरूटी हो उस भाग का अक्छारांग उसको अक्षा से निर्देशित किया गया है एक डो तीन चार से आपका उत्तर है मतलब जो भाग गलत होगा वही आपका उत्तर बनेगा इस वाग में अगर कोई तुटी नहीं है तो चौते को आप उत्तर बनाईएगा मतलब चौते का मतलब होगा कि कोई गलती नहीं वाग की सुद्ध है उस सड़क पर पहला पार्ट हो गया दो दो मील पर दूसरा पार्ट हो गया एक एक पत्थर लगा है तीसरा पार्ट हो आप गलती को चूच कीजिए कि कौन सा वाकिस में कौन सा खंडिस में गलत है उस सड़क पर दो दो मिल पर एक एक पत्थर लगा हुआ है सही है चलिए मैं बताता हूँ आपको इसका उत्तर क्या आगा है इसका option 4 सही है इस वाकिस में कोई वित्रूटी नहीं है आगे दिखते हैं रामायर और महाभारत दोनों ही ग्रंथ कैसे ग्रंथ हैं इतिहासिक हैं, पौराणिक हैं, सहितिक हैं या सामाजिक हैं आप अपने option को चूच कीजिए औके, and correct answer is पौराणिक क्योंकि इनसे हमारे पौराणों के बारे में जांकरी मिलती है इतिहासिक ग्रंथ वो ग्रंथ होते हैं जिनसे हमारे इतिहास के बारे में पता चलता है लेकिन रामायर और महाभारत जो वो इतिहास के सुरूत नहीं है हमारे ठीक हैं उनसे हमारे पुराणों के बारे में जांकारी मिलती है इसलिए उन्हें पुराणी करते हैं आगे दिखते हैं काब के आस्वादन से काब सुझते हैं हिंदी की विधा कविता और जो उसके पद होते हैं यह सब तो काब के आस्वादन से काब को पढ़ने से जो आनंद मिलता है उसे क्या कहते हैं अलंकार कहते हैं चंद कहते हैं उपसर कहते हैं या रस कहते हैं और सही उत्तर है कि उसे रस कहते हैं option d is correct अगला पस्त देखें ये थोड़ा सा आप इसको ध्यांसे देखें वाग्य की जयों-जयों बूढे श्याम रंग त्यों त्यों उज मैं प्रुप्त अलंकार का चेहन करना है आपको आप्सन ए उत्प्रेच्छा आप्सन बी विरुदाफास आप्सन सी उपमा या आप्सन डीर क्या मत तेकिए अलंकार को चूज करने से पहले थोड़ा समझ लीजिए जियों-जियों बूढे श्याम रंग जैसे जैसे बूढे मांदब पुराना होता जाता है श्याम मांदब काला रंग जैसे काला रंग पुराना होता जाता है तो अलंकार है इसमें विरुदाफास है तो आप्सन बी इस करेक्ट ठीक है आगे देखते हैं तोएका परियावाची क्या है आप अपने सही वीखल को चुनिए और मैं उत्तर बताता हूँ जल तोएका परियावाची है अपने उत्तर को मुल्यांगित कीजिए 0 से या 1 से आगे बढ़ते हैं बेमेल सब्ध खोजना है आपको पंचांग, पंचानन, पंचम या पंच इसमें बेमेल सब्ध क्या है बेमेल सब्ध है आप्सन ए पंचांग ठीक है आगे देखते है जिसको ब्याकरण का ज्यान हो ठीक है उसे क्या कहते है आप्सन ए option B, वयाकरण, option C, वयाकरण प्रड़ेता, या option D, वयाकरणा चार, क्या कहेंगे? B is correct, वयाकरण, इसे वयाकरण का ज्ञान होता है, उसे वयाकरण पहते हैं, तीक है? आगे देखते हैं, उप्यूग तो विकल्ब चुनिए, महात्मा गाधी, अहिंसा के साक्षाद, रिक्त स्थाने इसकी पूर्ती करनी है, नीचे देखे अप्सन में से, आप्सन A विग्र, आप्सन B अनुग्र, आप्सन C परिग्र, या आप्सन B परिग्र, महात्मा गाधी, अहिंसा के साक्षाद, हाँ, विग्र थे, विग्र गार्थ क्या होता है, विभाग या टुकडा, महात्मा गाधी, अहिंसा के साक्षाद जो एक अंस थे, एक टुकड लागों की option A, विस्तार, option B, संछेप, option C, लंबा, या option B, दीरकालीन ओके, ठीक है, मैं बताता हूँ तरह बापो सही, देखे, लागों का अर्थ क्या होता है, यह जानी है लागों का अर्थ होता है, लागों जो है, इसका अर्थ होता है, लग होने का भाव, अल्पता या कमी होता है, ठीक है और इसका विलोम क्या होगा, option A is correct, विस्तार, ठीक है, आगे देखते है अवेई भाव का उधारण है, नवग्रह, गाठकर, महात्मा, आमरण, इसमें साको अवेई भाव का उधारण खोजना है अवेई भाव अर्था जो अवे नहो, अवे का अर्थ क्या होता है, जिसमें कोई विकार नहाता हो, जिसके एक बचन बहुचन नहोती हो और सही अंसर है, आमरण, कभी भी आप आमरणों नहीं कहते हैं, इसका कोई एक बचन बहुचन नहीं होता है आमरन जहां भी प्रेवग होता है अपने अभेर रूप में प्रेवग होता है, ठीक है, आमरन आमरन ही लिका जाता है, अगला पसंद देखिए, काकु सब्द का सरवार्दिक उप्युक्त अर्थ, कववा है, कटु है, चाचा है या ब्यंग है, काकु, ठीक है, इसका अर्थ क करेक्ट, ओके, ठीक है, एक कैश्वा परसने देखते हैं, कुपात्र की सहायता करना ब्यर्थ है, कुपात्र की सहायता करना ब्यर्थ है, इस उक्ति को चरितात करती कहावत होगी, ओप्शन ए, अंध्य को नियोता दो, दो जनाए, ओप्शन बी, कुप्टे को खिर खिलाई, पान में नपूरे में, ओप्शन सी, गधे की खाई खिर थी, नपाप में नपूरे में, या ओप्शन डी, बंदर क्या जाने, अधरक का स्वाद, ठीक है, तो सही उत्तर क्या है, ब कुप्टे को खिलाई की पाप में नपूरे में, ठीक है, आगे देखते हैं, अन्वेशन का संदी विच्छेद, क्या होगा, देखें, यहाँ बेबी, अन्वेशन का संदी विच्छेद करना है, बाईशनों प्रस्ण है, अन्धन वेशन, आप्शन बी, अन्धन एशन, अन तो सही उत्तर क्या होगा, अब 22 का, बी, अन्धन एशन, देखें, अगर पूछा जाएकि इसमें कौन संदी है, तो क्या बता हैंगा? गुन संदी है, क्यों गुन संदी है? अनू., इसमें उ मिल रहा है, फिर ए मिल रहा है, और मिल के ये बन रहा है, अन्वेशन, इसलिए में बुर्णजंदी है निर्वात का समनार्थी सब्द क्या होगा निर्वात सॉरी निर्वात का समनार्थी सब्द क्या है भ्रम विवाद रहित बिना हवा वाला या बुराई निर्वात सही उत्तर है बिना हवा वाला option C is correct अपने उत्तर को मुलांकित कीजिए सही पे 1 गलत पे 0 आगे देखते हैं सकर्मक्रिया का चैन कीजिए लेटना option B छूटना option C पिघलना या option D कड़पाना इसमें से सकर्मक्रिया का चैना को करना है और सही उत्तर है क्या छूटना ठीक है 24 का B 25 बड़ों के लिए उप्यूत अभिवादन का चैन कीजिए कोई आपसे बड़ा है तो उसका अभिवादन आप ऐसे करेंगे सप्रेम नमस्कार option A सादर परणाम option B ससने option C चिजन जीव option D और सही उत्तर क्या होगा correct option B is correct सादर परणाम ठीक है मानो सब्द के लिए उप्यूक्त भाववाचक संग्या संग्या भाववाचक का चैन कीजिए मनस्वी option B मानावता option C मनुसत्य option D आदमियत इसमें भाववाचक संग्या कौन सी होगी कौन सी होगी okay B मानावता ठीक है अगला परसंद देखिए ठीक है फ्रेंड्स इसमें क्या है न फड़ा सा मिस्प्रिंट हो गया है मिस्प्रिंट नहीं हुआ प्रिंटी नहीं हुआ है भीकल्प मैं बोलूँगा आप प्लीज सुन क्यों जबाब दे दीजिएगा ठीक है चलिए शुरू करते हैं हिंदे की मूल उत्पत्ती किस से हुई थी ये प्रस्थ में आपको option मैं दे रहा हूँ सुनिए ध्यान से option A लौकिक संस्कृति से ठीक है option B वैदिक संस्कृति से ठीक है option C मागधी से ठीक है या option D सौर सेनी अपभ्रांस से ठीक है हिंदी की उत्पत्ती कैसे हुई है करेक्ट ये option D सही है सौर सेनी अपभ्रांस से हिंदी की मूल उत्पत्ती हुई है ठीक है ठाइंट्स फ्रेंट्स थोड़ी सी गलती हो गी थी आगे देखते हैं हिंदी भाजा की वे ध्धनिया जो सुतंत रूप से बोली या लिखी जाती है उन्हें क्या कहते हैं 707 करते हैं बियन्जन करते हैं व्र करते हैं या अक्षर करते हैं आपड़ी ने को हिंदिक मांसा की व्य धुनिया जो सटन्धर उब नरुप से बोल जाती है को क्या है practically से research करते हैं कि उडिक्थ को बोलनेगे किसी और अल्फाबेट पड़ती है और यह कौन कोन से होते हैं आई ई उ री ए ए ऊ ठीक है क्योंकि इसमें जब बोलते हैं तो आई ही आता है जब आप क बोलते हैं तो कधन आता है कर इसलिए स्वत्न दूप से बोले जाने वाले जो धनियां है वो स्वार है आगला पसंद देखिए देकि आगला पसंद है कि नल की अरु नल नीर की गत एककर जोई जेतो नीचे होई चले तेतो उचे होई इस दो एक रसनाकार क्योंने आपको बताना है आपसन ए है कभीर बी रहीम आपसन सी बिहारी आपसन डी तुलसी कौन है रसनाकार इसके देखें हैं आप सही उत्तर पर एक नमबर दीजिए गलत उत्तर पर जीरो नमबर दीजिए और जीरो नमबर पर कोई दिख्कत नहीं एक नई जीतु शीकर रहे हैं आप आके देखते हैं रिकत अस्थानों की पूर्ति करो समय ब्यार्थ मत गमाओ डैस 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 बस्ताना जाते चाहिए होगा कि झाहिए क्योंगी पस्ताना पड़ेगा नहीं तुरंप पालेगा नहीं कि जिए अन्यत्ता पड़ा पिए ठीक है ठीक है अट फ्रिंड्स इस त्रीके से यह 31 उगए क्यों कि एक प्रस्ण मिल कैं इस इसमें वाले में देखिए आप यह जो था कहा गया हम हिंदी की मूल उत्पत्ती वाले में दो पसण हो गए थी ठीक है मैंने दोनों करवा दिये तो इस तरीगे से आपके एक 30 में जोड़ेंगे तो अपना मुलेंकर आप 31 में कीजिए कोई गुराई वाली बात नहीं है थ्प मुझे तोड़ लेना वनमाली देना उस पथ पर फेक मात्र भूम पर सीष चढ़ाने जिस पर जामे बीर अनेक आपने ये कविता पढ़ी है आएंसियो और आपको बताना कि इसके रसनाकार है कौन सुमित्रा नंदर पंत जी हैं आपसन बी माकानाल चतुर वेदी जी हैं आप अपसन डी तुर्ण परसाद महस्तुरी कौन है ठीक है तो इसके जो है रसनाकार करेक्ट ऑफसन बीज करेक्ट माकानला चतुर वेदी ने लिखा है ठीक है फ्रेंड्स आपको देखिए कितने नंबर मिलें अपने त्यारी को आप जो है उससे इवेलिट कर लिजिए अगर आप चाहें तो कमेंट बाक्स में आप अपने जो है मार्क कितने अपने गेंड किये वह आप लिख सकते हैं लेकिन याद रखेगा कि 31 में है यह जितने भी नंबर मिलें आपको 31 में मिलें है ठीक है और दूसरी बात अगर आप लोग भीना सब्सक्राइब के चैनल को देख झाल